आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो में मैं एक ऐसा बिजनेस के बारे में बताने वाला हूँ जो हर तरफ चलता है, शहर हो या गांव हो, हर तरफ लोग पसंद करते हैं। वैसे गर्मी में लोगों का इंटरेस्ट थोड़ा कम हो जाता है, लेकिन वहीं लोगों का इंटरेस्ट ठंडी में दोगुना बढ़ जाता है। ठंडी में कुछ लोग खोजते हैं कि इसका दुकान कहाँ कहाँ पर है, ये चीज़ ही ऐसा है। बहुत लोगों को तो चाहिए ही चाहिए, चाहे ठंडी हो या गर्मी, लेकिन कुछ वैसे लोग हैं जो ठंडी में ज़्यादा पसंद करते हैं। कुल मिला जुला कर कहूँ दोस्तों तो ठंडी में सबसे ज़्यादा चलने वाली बिजनेस यही है। कोई माने या ना माने, मैं इस बात को मानता हूँ। आप भी मान जाएंगे कि वाकई में ठंड में तेज़ी से चलने वाली बिजनेस, ठंड में सबसे ज़्यादा चलने वाली बिजनेस, ठंड में सबसे ज़्यादा पैसा कमा कर देने वाली बिजनेस, ठंड के लिए स्पेशल बिजनेस यही है। कब? जब गौर से इसके बारे में, इस बिजनेस के बारे में सोचेंगे तब। ठंड में सबसे तेज़ी से चलने वाली बिजनेस है। ये बिजनेस करते तो बहुत लोग हैं, लेकिन आगे चलकर कुछ लोग बंद कर देते हैं क्योंकि वो पूरा प्लान के साथ इस बिजनेस को नहीं कर पाते हैं और करने का तरीका भी सबका अलग-अलग होता है। दोस्तों आप लोग सुने होंगे, जानते भी होंगे, बहुत लोग आपके सर्किल में होंगे जो छोटा-छोटा बिजनेस करके बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं, बहुत दूर तक चले गए हैं, बहुत लोग लखपति बन गए, बहुत लोग करोड़पति बन गए एक छोटा सा बिजनेस करके। जैसे हम चाय की बात कर लेते हैं, चाय एक छोटा प्रोडक्ट है, चाय का जो बिजनेस है एक छोटी सी बिजनेस है। एमबीए चाय वाला आपने नाम जरूर सुने होंगे। एमबीए चाय वाला एक छोटा सा शुरुआत किया था chai ka business का, लेकिन आज के डेट में लोग उसका फ्रेंचाइजी लेना चाह रहे हैं और फ्रेंचाइजी लेकर हूबहू नकल करके पैसा भी कमा रहे हैं। थोड़ा चाय के बिजनेस के बारे में थोड़ा गौर फरमाइए कि एक इंसान था जो चाय बेचकर अपना फ्रेंचाइजी दे रहा है। एमबीए चाय वाला का लोग फ्रेंचाइजी लेना पसंद भी करते हैं, लाखों रुपया पहले दे देते हैं फ्रेंचाइजी लेने के लिए। अब सोच के देखिए जो दोस्तों, एक इंसान जो चाय बेचकर फ्रेंचाइजी दे रहा है, एक वो इंसान जो चाय बेचकर हमारे देश का प्रधानमंत्री बन गए। सोच के देखिए जब ये लोग छोटा सा बिजनेस करके चाय बेच बेच कर इतना दूर तक चले गए। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं, आपके सर्किल में भी बहुत सारे उदाहरण होंगे जो चाय का बिजनेस करके बहुत अच्छा पैसा भी कमा रहे हैं। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि ये सब हमें क्यों बता रहा है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको चाय के बिजनेस के बारे में ही बताने वाला हूं। जिस तरह से इस वीडियो में चाय के बिजनेस के बारे में बताया गया है दोस्तों, अगर उस तरह से आप अपना chai ka dukan या chai ka business करते हैं तो ये मेरा दावा है दोस्तों कि आपको कभी भी नुकसान नहीं होगा। हमने सोचा कि यार चाय का एक बिजनेस करके एक इंसान अपना फ्रेंचाइजी दे सकता है, फ्रेंचाइजी का लाखों रुपया पहले ले सकता है, एक इंसान चाय बेचकर प्रधानमंत्री बन सकते हैं, तो क्या चाय बेचकर, chai ka business करके हम लोग अपने परिवार का भरण पोषण नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। कब? जब अच्छे तरीका से पूरा प्लान के साथ आप इस बिजनेस को करेंगे तब। आज का ये वीडियो दोस्तों बहुत लो इन्वेस्टमेंट का है, आपके पास पैसे नहीं है, कम पैसे है तो भी इस बिजनेस को कर सकते हैं। आगे इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि कम से कम आपके पास कितना पैसा होना चाहिए तो ये बिजनेस आप एक अच्छा से कर सकते हैं। आइए इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक ए टू जेड तरीका जानते हैं, chai ka dukan kaise kare, chai ka business kaise kare, चाय के बिजनेस करने में किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है, लागत कितनी लगेगी, प्रॉफिट कितना होगा, ए टू जेड तरीका आज के इस वीडियो में हम बताएंगे दोस्तों। एक बात और दोस्तों, आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इस तरह से अर्निंग से रिलेटेड वीडियोज आपको मिलती रहे। सबसे पहली बात यह है दोस्तों कि अगर आप जहां पे भी, जिस भी लोकेशन पर, जिस भी मार्केट में, जिस भी जगह पे आप chai ka business करना चाहते हैं, चाय का दुकान करना चाहते हैं, उस जगह पे सबसे पहले आप पता कीजिए कि कौन यहाँ पे बढ़िया चाय बनाता है, एकदम नंबर वन क्वालिटी का चाय कौन बनाता है। आप वहाँ पे जाइए और उसका एक कप चाय पीजिए, यानी चेक कीजिए, ट्राई कीजिए कि वो चाय कैसा बनाता है। जब आप चाय पियेंगे, ट्राई करेंगे, चेक करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो इतना क्वालिटी का चाय बनाता है, इसीलिए इसके दुकान पे इतना भीड़ होती है। तो आपको क्या करना है, उससे बेस्ट क्वालिटी आपको बना कर देनी है। दो चार दिन में नहीं बन पाएगा कोई बात नहीं, अगर आप बनाते रहेंगे ना तो पंद्रह बीस दिन में बनाना जान जाएंगे, उससे अच्छा क्वालिटी का चाय आप जरूर बना देंगे। बस आप इतना ध्यान रखिए, आप अपने दिमाग में ये बात फिट कर लीजिए कि उससे नंबर वन का चाय बनाकर आपको देना है। चाय का दुकान का लोकेशन कहाँ होना चाहिए, चाय का जो लोकेशन होना चाहिए दोस्तों वो भीड़ भाड़ वाली जगह पे ज़्यादा होना चाहिए। जैसे बस स्टैंड में भी खोल सकते हैं, कोई अच्छा सा मार्केट हो जहाँ पर पूरा भीड़ भाड़ लगती हो वहाँ पे खोल सकते हैं, रेलवे स्टेशन के पास खोल सकते हैं, किसी मंदिर के पास खोल सकते हैं, यानी जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में भीड़ भाड़ लगती हो वहाँ पे आप चाय का दुकान खोल सकते हैं। और एक बात का ध्यान रखें कि आप जहाँ पे भी खोल रहे हैं उसके अगल बगल में चाय का दुकान ना हो। अगर पहले से ही चाय का दुकान वहाँ पर है और आप भी खोल रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि उसका तो पेट पे आप लात मार ही रहे हैं और आप तो खुद नया है। तो इसीलिए आपको उस जगह पे दुकान खोलना है जहाँ पर चाय का दुकान थोड़ा दूर पे हो या ना हो, आजू बाजू में ना हो तो बेटर रहेगा, ज़्यादा कमाई होगी, ज़्यादा कस्टमर आपके पास आएंगे चाय पीने के लिए। तो इस बात का विशेष ध्यान दें। अगली चीज़ आती है दोस्तों कि आप कमरा लेंगे यानी दुकान लेंगे या स्टॉल में chai ka business शुरुआत करेंगे। जहाँ पे भी स्टॉल लगाएंगे वहाँ के ज़मीन मालिक से ज़रूर बात कर लेंगे, और अगर रूम लेंगे, कमरा लेंगे तो उसका किराया आपको खुद देना है, ये देख लेंगे, ये आपके ऊपर डिपेंड है। तो स्टॉल या दुकान ये आपके ऊपर डिपेंड है, दोनों में से कोई भी चीज़ पे ये बिजनेस कर सकते हैं। इस बिजनेस में रॉ मटेरियल में क्या-क्या लगेगा और वो रॉ मटेरियल हम कहाँ से खरीदेंगे। दोस्तों रॉ मटेरियल में आपको ज़्यादा कुछ नहीं लगेगा, आपको दूध लेना होगा, चीनी लेना होगा, चाय पत्ती लेना होगा, इलायची लेना होगा, अदरक लेना होगा। ये सब आप अपने लोकल मार्केट से ही खरीद सकते हैं। एक चीज़ ऐसा है जो आप चाहे तो बाहर से ले सकते हैं, जिसका नाम है चाय पत्ती, क्योंकि दोस्तों चाय पत्ती के ऊपर ही चाय का स्वाद डिपेंड करता है। तो आप चाहे तो चाय पत्ती बाहर से ले सकते हैं, आप असम से मंगा सकते हैं, पश्चिम बंगाल से मंगा सकते हैं, और वहाँ से अगर आप मंगाएंगे तो थोड़ी ज़्यादा मात्रा में मंगाएंगे, ज़्यादा मात्रा में मंगाएंगे तो थोड़ा आपको सस्ता मिलेगा, कम रेट पे आपको वो चाय पत्ती मिल जाएगा। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है, आप चाहे तो बाहर से भी मंगा सकते हैं, नहीं तो आप अपने नज़दीकी मार्केट से भी ले सकते हैं। बस इतना ध्यान रहे, चाय का क्वालिटी नंबर वन का होना चाहिए। और सामान में क्या लेना होगा, एक गैस सिलेंडर लेना होगा, गैस सिलेंडर तो कंपलसरी है, गैस सिलेंडर लेना होगा, स्टोव लेना होगा जिसको चूल्हा बोलते हैं हम लोग, चूल्हा लेना होगा। उसके बाद आपको कप टी कप लेना पड़ेगा। मेरे ख्याल से आप मिट्टी का कप इस्तेमाल करें, चाय के लिए मिट्टी का कप सबसे बेस्ट होता है और ज़्यादातर लोग मिट्टी के कप में चाय पीना पसंद करते हैं। तो मेरे हिसाब से आप वैसे कप भी रख सकते हैं, लेकिन मिट्टी का कप रखेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। आप जहाँ पे भी चाय का दुकान कर रहे हैं, जहाँ पे भी chai ka business कर रहे हैं, वहाँ पे साफ़ सफाई का होना बहुत ज़रूरी है। आप साफ़ सुथरा यानी क्लीन रखें, ये नहीं कि मक्खी भन भन कर रहा है, नहीं, एकदम क्लीन रखे, पूरा साफ़ सफाई के साथ रहे। ये नहीं कि कोई आया पान पान खाकर वहीं पिचकारी मार दिया, पूछ पूछ कर दिया, गुटखा खाकर थूक दिया, नहीं, ये सब नहीं होना चाहिए। आप जहाँ पे भी चाय का दुकान कर रहे हैं वहाँ पे एकदम साफ़ सुथरा क्लीन होना चाहिए, ताकि कोई आए जाए देखने में भी अच्छा लगे, कोई घंटों तक बैठ भी सकता है दोस्तों। उसके साथ आप नमकीन रख सकते हैं, चाय के साथ नमकीन रख सकते हैं, बिस्किट रख सकते हैं, पाव रोटी रख सकते हैं, जो भी आपके एरिया में चाय के साथ जो ज़्यादा चलता है, लोग चाय के साथ कुछ ना कुछ खाना भी पसंद करते हैं, तो आप अपने दुकान में, आप अपने चाय के दुकान में आप ये सब भी रख सकते हैं, नमकीन, चाय, बिस्किट जो भी है आप रख सकते हैं। ये सब बताने वाली चीज़ नहीं है दोस्तों। आप बिजनेस करना चाह रहे हैं तो आपको अपने दिमाग से भी थोड़ा बहुत कुछ कुछ रख लेना है, इस बात पे आप ध्यान देंगे। व्यवहार बना कर रखेंगे। आप जहाँ पे भी दुकान करेंगे, जो भी कस्टमर आएगा आप अच्छे से बात करेंगे, प्रेम से बात करेंगे, ताकि व्यवहार भी लोग कैच करता है। बहुत लोग तो व्यवहार जिसका अच्छा रहता है वहाँ दूर दूर तक लोग चाय पीने के लिए चले जाते हैं। इसीलिए आप हर कस्टमर से प्रेम से बोलेंगे, यानी कहने का मतलब यह है कि आपका उसके नज़र में व्यवहार अच्छा होना चाहिए। अब बात आती है दोस्तों लागत की, कि इस बिजनेस को करने में लागत कितना लगेगी, पूंजी कितना लगेगा, यानी इन्वेस्टमेंट कितना होगा। दोस्तों ये chai ka business है, इसमें सबसे लो इन्वेस्टमेंट यानी सबसे कम पैसे में इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। और मैं जिस तरह से बताया हूं, अगर इस तरह से आप करते हैं दोस्तों तो ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो लागत आएगी वो आठ से दस हज़ार रुपये आएगी, इससे ज़्यादा नहीं आएगी। अगर हाईएस्ट की बात करूँ तो पंद्रह हज़ार, उससे ज़्यादा नहीं, यानी मिनिमम जो पैसे खर्च होंगे वो आठ से दस हज़ार, हाईएस्ट की बात करूँ तो वो पंद्रह हज़ार। भाई अगर आप बड़ा करेंगे तो ज़्यादा भी हो सकता है, ऐसा कोई बात नहीं है। आप इस बिजनेस के ऊपर ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि दोस्तों ये सबसे लो इन्वेस्टमेंट का बिजनेस है। और कोई बिजनेस चले या ना चले, लेकिन ये जो बिजनेस है आप कहीं भी चौक चौराहे पर इसको अगर खोल देते हैं तो ये बिजनेस आपका कभी बंद नहीं होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं एक नए बिजनेस आइडिया के साथ में दोस्तों अगले वीडियो में।